हेलो एवरीवन, आप सभी का स्वागत है Maa papa rasoi में। चलिए आज बनाते हैं सोयाबीन, सोया बड़ी, सोया चंक्स की सब्ज़ी। तो आप क्या बोलते हैं इसको कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। तो मेरे यहाँ तो सोयाबीन ही बोला जाता है, जो बहुत अच्छा रहता है, बहुत हेल्दी रहता है। तो मेरे यहाँ ना आज कुछ सब्ज़ी नहीं था तो मैं सोया बड़ी जितना चाहिए था उतना निकाल ली थी। और नॉर्मल जो ठंडा पानी होता है ना उसी से भिंगा के इसको दस मिनट के लिए रेस्ट में छोड़ देंगे ना, बहुत अच्छे से सॉफ्ट हो जाएगी, अच्छे से भींग जाएगी। गैस ऑन करके ना मैं चावल के लिए पानी गर्म करने रख रही हूँ, जिसमें मैं चावल पकाऊंगी। तो पानी रख दी थी। आप लोग सोच रहे होंगे ना इतना बड़ा गंज रही है, क्योंकि मेरे यहाँ बड़ा फैमिली है तो आप सबको पता ही है, तो मेरे यहाँ ज़्यादा ही खाना सब्जी बनता है। आज मैं बनाऊंगी सोयाबीन की सब्ज़ी और साथ में बनाऊंगी चावल, तो बहुत टेस्टी लगती है। तो इसके लिए ना चावल मैं साफ़ कर ली थी, सूपा में करके चुन ली थी। जो भी कंकड़ उंकड़ रहता है ना, घर का चावल है ना, इसी वजह से चुनना पड़ता है। और इसको ना थोड़ा सा गुनगुना पानी, जो चावल रखे थे ना पकाने के लिए, उसी में से आधा लोटा लगभग पानी को निकाल के चावल को अच्छे से डुबो देंगे। इस तरह से चावल को 10 से 15 मिनट भीगने देंगे ना, तो इससे ना चावल बहुत अच्छा बनेगा, सॉफ्ट सॉफ्ट, और बहुत जल्दी पक के तैयार हो जाएगा। और चावल ना जैसे क्रैक नहीं होगा चावल में। उसके बाद इधर तीन टमाटर, दो से तीन प्याज, हरी मिर्च, लहसुन, अदरक को मैं अच्छे से छील ली थी। उसके बाद ना इसको हम अच्छे से धो लेंगे। जितना भी सब्जियां है ना, सॉरी टमाटर, लहसुन, प्याज, मसाला है ना, इसको सभी को अच्छे से धो लेंगे। लहसुन में पंद्रह से आठ, पंद्रह से सत्रह कलियाँ ली थी और अदरक छोटा सा टुकड़ा, तीन टमाटर, तीन लगभग प्याज ही ली थी और तीन से चार हरी मिर्च ली थी। टमाटर को रफली कट कर लेंगे, एक ही में कट करेंगे कोई दिक्कत नहीं, इसको एक ही साथ पकाएंगे। टमाटर को भी रफली कट कर लेंगे और प्याज को भी। उसके छोटा सा टुकड़ा अदरक है ना, उसको भी हम बारीक बारीक कट कर देंगे ताकि पीसेंगे ना, मेरा छोटा वाला जार ख़राब हो गया है तो इसी वजह से थोड़ी सी पीसने में दिक्कत होती है। उसके बाद देखिए सभी को कट कर ली थी। छोटी वाली कढ़ाई गैस में रख दी थी, कढ़ाई गर्म हो गया था, तेल डाल दी थी एक चम्मच लगभग। उसके बाद सभी मसाला जो कट के तैयार किए थे ना, प्याज, लहसुन, अदरक, टमाटर, सभी को हम डाल देंगे और थोड़ा सा नमक डालेंगे और इसको ना थोड़ा सा अच्छे से मिक्स कर देंगे। मिक्स करके ना फ्लेम को हाई पे मिक्स करेंगे। उसके बाद फ्लेम को ना एकदम लो कर देंगे और इसको ना ढक के पकने के लिए छोड़ देंगे। दस मिनट लगभग लो फ्लेम में पकेगा ना तो बहुत अच्छा पक जाएगा। तब तक देखिए इधर मेरा चावल का पानी भी मतलब कि गर्म हो गया था और चावल को मैं दो से तीन पानी अच्छे से धो ली थी और चावल को डाल दे रही हूँ। चावल मतलब काफ़ी ज़्यादा फूल गया था और देखिए पानी थोड़े से ज़्यादा हो जा रहा है तो थोड़ा सा मैं पानी को नहीं निकाल दे रही हूँ। अगर बाद में कम लगेगा ना चावल पकते पकते तो मैं ऊपर से और डाल दूँगी यही वाला गर्म पानी को। और गर्मी का मौसम है तो जल्दी ठंडा भी नहीं होता, इसलिए शाम का खाना मैं आज जल्दी बना रही हूँ। आज मैं शाम का खाना बना, बहुत ज़्यादा गर्मी लग रही थी क्योंकि चावल गैस के पास रहो ना बहुत ज़्यादा गर्मी लगती है। और मेरे यहाँ किचन में अभी खिड़की भी नहीं है और दूसरी यहाँ मैं रह रही हूँ अभी, इसी वजह से मेरे यहाँ खिड़की भी नहीं, खिड़की है लेकिन पंखा वंखा नहीं है, इसी वजह से बहुत ज़्यादा गर्मी लगती है। कूलर है लेकिन कूलर चला के मैं खाना नहीं बना सकती ना। और सोया बड़ी अच्छे से भींग गई थी ना, इसको मैं पानी को निचोड़ के निकाल ली थी। और देखिए इसको ना बड़े वाले बर्तन में कर ली थी और इसमें हम सबसे पहले ऐड करेंगे दही। ये घर वाला दही है, ज़्यादा मोटा भी नहीं है, ज़्यादा पतला भी नहीं है। मैं तीन चम्मच लगभग दही डाल दी हूँ। उसके बाद हम इसमें मसाला ऐड करेंगे, ए आधी चम्मच लगभग, एक चम्मच लगभग धनिया पाउडर, हल्दी पाउडर आधी चम्मच, सब्ज़ी मसाला और लाल मिर्च पाउडर। और साथ में ऐड करेंगे इसमें नमक। नमक क्या है ना, नमक अभी डालेंगे तो अंदर तक सोया बड़ी के अंदर जाएगा ना तो टेस्ट बहुत अच्छा आएगा। इसको ना अच्छे से मिक्स करेंगे। मिक्स करके ना क्या ना इस तरह से अगर आप मिक्स करके बनाते हैं ना तो अंदर तक फ्लेवर जाता है मसाला का और बहुत अच्छा टेस्ट आता है। अच्छे से मिक्स कर लेंगे। थोड़ा दही मैं इसलिए डाली हूँ क्योंकि अगर दही नहीं डालती ना मसाला अच्छे से अंदर तक नहीं जाता, नमी नहीं आता ना पानी को क्योंकि निचोड़ दिए थे हम और पानी नहीं निचोड़ेंगे तो उतना अच्छा स्वाद नहीं आएगा। उसके बाद इसको मिक्स करके साइड में रख देंगे पाँच से दस मिनट के लिए। तब तक देखिए चावल मेरा अच्छे से बॉईल हो गया था, बीच बीच में चला रही थी ना, चावल अच्छे से पक गया था। देखिए मैं दिखा रही हूँ आपको, बहुत अच्छे से पक गया था। थोड़ा सा और पकने दे रही हूँ क्योंकि थोड़ा सा ना मतलब कि बाद में कड़ा हो जाता है चावल, ये पुराना वाला चावल है ना मेरे गाँव का, इसी वजह से ना थोड़ा सा कड़ा हो जाता है, इसी वजह से थोड़ा सा और पकने दे रही हूँ। और ये देखिए टमाटर और लहसुन, प्याज, अदरक जो मसाला हम पकने के लिए रखे थे ना वो पक गया था। गैस बंद करके उतार दी थी। इधर देखिए फिर से चावल को थोड़ा सा देख रही हूँ मैं। देखिए चावल में ना अच्छे से मोटा मोटा आ गया है, चावल थोड़ा सा पक गया है, देखने में भी समझ आ जाता है अगर चावल पक जाता है। अगर आप इस तरह से चावल बनाते हैं ना तो थोड़ा सा पकने के बाद ही पसाइएगा, क्योंकि बाद में पसाने के बाद ना ये चावल को आप पका नहीं सकते। और कुकर वाला को तो थोड़ा सा पानी डाल के ना पका सकते तो पक जाता है। चावल को मैं पसा दी थी, थोड़ा सा गैस ऑन करके ना नीचे जो पसिया ना उसको दो मिनट के लिए ना लो फ्लेम पे अच्छे अच्छे से सुखा दी थी, ताकि चावल ना अच्छे से सूखा सूखा बने, मतलब कि पसिया वाला ना रहे। चावल को साइड में कर दी थी, कढ़ाई रख दी थी और इधर देखिए कढ़ाई में डाल दे रही हूँ मैं तेल। तीन बड़ी चम्मच डाली हूँ, तेल को अच्छे से गर्म होने देंगे। उसके बाद ना इसमें हम ऐड करेंगे ये सोयाबड़ी। सोयाबड़ी मतलब कि 10 से 15 मिनट हो गया था अच्छे से मिक्स करके रखा हुआ। तेल को मैं सभी तरफ़ फैला दे रही हूँ। उसके बाद सभी सोयाबड़ी को ना डाल देंगे। डाल के ना इसको सेलो फ्राई करना है, मतलब कि पाँच से सात मिनट और अच्छे से कंटिन्यू चलाते हुए करना है। अगर आप इसको छोड़ देंगे ना तो ये अच्छे से एक साइड से फ्राई होगी और दूसरी साइड से नहीं फ्राई होगी, इसलिए इस तरह फ्लेम को लो करेंगे। थोड़ा सा मैं शुरू में स्टार्टिंग में हाई की थी, उसके बाद लो करके ना इसको बीच बीच में चलाते रहेंगे। और इधर देखिए मसाला तैयार करती हूँ मैं इसके लिए। सबसे पहले धनिया पाउडर दो चम्मच, उसके बाद हल्दी पाउडर एक चम्मच मैंने ली, मैं आधा ही ली हूँ। उसके बाद सब्जी मसाला एक चम्मच और लाल मिर्च पाउडर, और इसके साथ ना थोड़ी सी हम कसूरी मेथी भी ऐड करेंगे, इससे ना बहुत अच्छा फ्लेवर आता है। अगर आप इसी तरह से कसूरी मेथी डालते हैं ना तो इसका ना फ्लेवर ना उभर के आता है। उसके बाद देखिए इसको ना अच्छे से थोड़ा सा पानी डाल के ना एकदम पतला सा घोल तैयार करेंगे, जिससे ना मसाला जब हम भूनेंगे ना तो ये जलेगी नहीं। देखिए इस तरह से पतला सा, एकदम पतला सा, थोड़ी सी देर इसको रखेंगे ना तो गाढ़ा हो जाएगा। और इसको बीच बीच में चला ही रही थी। देखिए ये ना अच्छे से मतलब कि भुन जा रहा था। कम तेल में भी आप इसको सेलो फ्राई करेंगे ना तो अच्छे से भुन जाते हैं, थोड़ी सी खुशबू आने लगेगी इससे। तो गैस को फ्लेम को लो करके इसको ना प्लेट पे ट्रांसफ़र कर देंगे और उसी कढ़ाई में डाल देंगे हम। थोड़ी सी कढ़ाई में नीचे जली हुई रहेगी क्योंकि दही डली हुई थी ना। तेल डालेंगे, जीरा डालेंगे, जीरा को अच्छे से चटकने देंगे। उसके बाद ना इसमें हम डाल देंगे ये मतलब कि जो मसाला हम तैयार किए हैं ना इसी को डाल देंगे। ये मसाला ना बहुत अच्छा टेस्ट आता है, अगर आप इस तरह पानी में घोल के डालते हैं ना बहुत अच्छे से भुनता है और ना इसका जो फ्लेवर ना उभर के आता है और अच्छा लगता है। उसके बाद इसको थोड़ा सा पानी डाल के मैं डाल दी थी क्योंकि कटोरी में ना काफ़ी सारा मसाला चिपका हुआ था।
उसके बाद इसमें हम नमक ऐड करेंगे। बड़ी में इस पहले से डला है सोयाबीन बड़ी में और उधर टमाटर का जो प्यूरी बनाएँगे ना उसमें भी डला है। तो नमक मतलब कि देख के डालिएगा अगर आप इस तरह से नम, इस तरह से सब्ज़ी बनाते हैं तो। फ्लेम को हाई कर दी थी और थोड़ी देर उबलने दी थी। उसके बाद दो मिनट के बाद लो करके ना इसको फ्लेम, लो फ्लेम में पकने के लिए छोड़ देना है। अभी ढक्कन वक्कन मैं कुछ नहीं लगा रही हूँ कढ़ाई को। उसके बाद ये जो टमाटर, लहसुन, प्याज, अदरक को जो पका के रखे थे ना, उसी को मिक्सर जार में डाल देंगे और थोड़ा सा पानी कढ़ाई में करके ना इसको अच्छे से बारीक से पीस के तैयार कर लेंगे। इस तरह से बना, बनाएँगे ना मसाला तो बहुत अच्छा टेस्ट आता है। ये देखिए मैं इसको दिखाती हूँ, एकदम क्रीमी टेक्सचर में बनता है इसका जो इस तरह से पका के बनाएँगे ना, इसका जो मतलब कि गाढ़ापन रहता है ना वो बहुत अच्छा रहता है और सब्ज़ी में ना टेस्ट बहुत अच्छा लाता है। तो इसको थोड़ा सा मैं भून ले रही थी हल्दी मसाला जो हम पानी में घोल के तैयार किए थे ना, इसको थोड़ा सा इतना भूनना है जिससे कि मतलब कि इसमें से ना तेल ऊपर ऊपर दिखने ना लग जाए तब तक भूनना है। जब तेल ऊपर ऊपर दिखने लगे ना तो ये जो पेस्ट तैयार किए थे ना पका के इसको डाल देंगे। उसके बाद इसमें जार में थोड़ा सा पानी डाल के और फिर से डाल दे रही हूँ ताकि जार में बचे ना रह जाए। उसके बाद इसको अच्छे से मिक्स करेंगे। फ्लेम को मैं अभी मीडियम ही रखी हूँ, हाई नहीं की हूँ। अगर हाई कर दूँगी ना तो छींटे पड़ने लगेगी। इस तरह से अगर मसाला बनाते हैं ना, फ्लेम को मतलब कि हाई करके अगर पता पकाते हैं ना, अगर पास में खड़े होकर अगर मसाला भून रहे हैं ना तो बहुत दिक्कत होती है, छींटा बहुत पड़ता है। उसके बाद इसको ना लो फ्लेम में ना पाँच से सात मिनट के लिए पकने के लिए छोड़ देंगे, एकदम लो फ्लेम में। देखिए देख पा रहे होंगे लो फ्लेम था। उसके बाद मैं थोड़ी सी फ्लेम को हाई कर दी थी, मसाला ना बहुत अच्छे से भून जाएगा। अगर आप ढक्कन लगा के पकाएँगे ना बहुत अच्छे से भून जाता है मसाला। उसके बाद सोया बड़ी को डाल देंगे और इसको ना अच्छे से मतलब कि मिक्स कर देंगे मसाला में। और इधर देखिए मैं पानी रख दे रही हूँ जो मैं रसा के लिए डालूँगी ग्रेवी के लिए। छोटी सी बाउल में डाल रखी हूँ और इसको ना ढक्कन लगा के ना लो फ्लेम में दो से तीन मिनट मतलब कि भूनने देंगे एक साइड से। फिर अच्छे से चलाएँगे, अच्छे से चलाएँगे। उसके बाद देखिए उधर पानी भी ना अच्छे से उबाल आ जा रहा था, हल, हल्का से बुलबुला आ गया था। तो मैं उबाल नहीं रही हूँ क्योंकि सब्जी में डालने के बाद ही उबालूँगी। पानी गैस को बंद कर दी थी पानी वाला और कपड़े पकड़ के ना पानी को डाल दे रही थी क्योंकि ये पतला वाला जो स्टील का बर्तन था बहुत ज़्यादा गर्म होता है। अगर खुले हाथ पकड़ देने से ना हाथ जल जाता है। पानी डाल के ना इसको अच्छे से मिक्स करेंगे, एक बॉयल आने देंगे। उसके बाद फ्लेम को हाई करेंगे थोड़ी देर के लिए और ढक्कन लगाएँगे और फ्लेम को लो करके ना पाँच से सात मिनट पकने देंगे। जब तक इसका रास जो ग्रेवी है ना वो गाढ़ा ना हो जाए तब तक पका लेंगे। सभी मसाला डल गया था तो अभी मैं कुछ भी मसाला ही नहीं डालूँगी कि ये बन गया है। और ये जो जितना मतलब पतला पतला थोड़ा सा रसा दिख रहा है ना, ये रसा जो है ना मतलब कि जब बाद में ठंडा होगा ना तो काफ़ी गाढ़ा हो जाएगा। और बन गई थी मेरे सोयाबड़ी की सब्ज़ी और साथ में ये खिला खिला चावल जो मेरा घर का चावल है, जो बहुत अच्छा टेस्ट आता है, मेरे घर में रोपा लगाया जाता है वही वाला चावल है, घर में ही धान कमाते हैं ना वही वाला है। उसके बाद ये देखिए सोयाबड़ी की सब्ज़ी और चावल। सबसे पहले आज मैं एक प्लेट लगा रही हूँ, पता नहीं ये खाना कौन खाएगा, छोटी प्लेट में लगा रही हूँ, लेकिन मेरी बहन ही खाएगी शायद, वो ये प्लेट में खाती है। तो आज खाना खाने के लिए टाइम था तो जल्दी बना दी थी, तो मैं सोची साथ में सर्व भी कर देती हूँ। और गर्मी का मौसम है, थोड़ा सा ठंडा हो जाएगा खाना तो खाने में अच्छा लगेगा। साथ में प्याज और हरी मिर्च रख दी थी। ये रहा सोयाबड़ी की सब्ज़ी और चावल। कैसे लगा आप लोग को कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। इस तरह से बनाएंगे ना सोयाबड़ी आलू की सोयाबड़ी की सब्ज़ी तो बहुत टेस्टी बनती है। वीडियो पसंद आए तो लाइक।